आज मैं आपके लिए काली मिर्च पनीर रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स से बनता है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं इसको। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर ले लिया है और इसको मैंने स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। आप अपनी मनपसंद शेप में इसको कट कर सकते हैं। अब हमें एक पैन या कढ़ाई ले लेनी है और इसमें वन टेबलस्पून deshi ghee डालना है और इसको ऐसे फैला लेंगे। फ्लेम बिल्कुल सिम रखनी है और पनीर को हमें फ्राई करना है। फ्राई बिल्कुल डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा पिंक कलर ही इसमें लाना है। फ्राई हम इसलिए कर रहे हैं जिससे कि जब हम पनीर को ग्रेवी में छोड़ें तो ये घुल ना जाए। तो देखिए पनीर एक साइड से फ्राई हो चुका है, इसको पलट लेते हैं। दूसरी साइड से भी पनीर को फ्राई कर लेते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पर। अब थोड़ा सा इस पर नमक स्प्रिंकल कर देंगे, ये आप स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं। और फ्राई होने के बाद इसको साइड में रख देंगे। अब मैंने एक कढ़ाई ली है और तीन से चार टेबलस्पून मैंने इसमें देसी घी ऐड किया है। देसी घी गर्म होने के बाद मैंने दो तेज पत्ता डाले हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है मैंने। अब ऐड कर रही हूँ मैं दो बड़े वाली इलायची और इसके बाद मैंने दो से तीन पीस छोटे वाली इलायची के लिए हैं। और अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच जीरा डाला है और थोड़ा सा हींग। मसाले को भुनने देते हैं। मसाला भुन चुका है। अब मैंने इसमें दो बड़े प्याज ऐड किए हैं जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। इसको अब हम फ्राई करेंगे। प्याज को फ्राई हम बिल्कुल सिम गैस पे करेंगे क्योंकि हमें प्याज का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। बस प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाए उतना ही हमें फ्राई करना है। एक अच्छी मीठी मीठी खुशबू आने लगे इसमें से, बस इतना ही हमें फ्राई करना है। प्याज को जल्दी फ्राई करने के लिए इसमें थोड़ा सा मैंने नमक ऐड किया है। प्याज का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें white greavy बनानी है। तो देखिए प्याज में से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। इसका मतलब प्याज फ्राई हो चुके हैं। कच्चापन नहीं रहना चाहिए प्याज में, बस इतने ही फ्राई करने हैं। और अब इसको ठंडा होने के बाद ग्राइंड कर लेंगे। इसको मैंने जार में निकाल लिया है, इसका पेस्ट बना लेते हैं। और ये देखिए पेस्ट बनकर बिल्कुल इसका रेडी है। ग्राइंड करने के बाद हम एक बार फिर से गैस की तरफ चलते हैं और एक चम्मच देसी घी मैंने फिर से ऐड किया है और इस पेस्ट को हम कढ़ाई में डाल देंगे। फ्लेम बिल्कुल हमें कम रखनी है क्योंकि प्यूरी का कलर हमें चेंज नहीं करना है, इसको हल्का हल्का ही पकाना है।
अब इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट मिक्स कर देंगे और इसको अच्छी तरह से पकने देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर, जिससे कि अदरक और लहसुन भी पक जाए और ये इसका कच्चापन चला जाए। लगभग चार से पाँच मिनट इसको पकाते हुए हो गया है। अदरक और लहसुन की भी अच्छी खुशबू आ रही है, पकने की खुशबू आ रही है इसकी। तो सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से पक गए हैं। अब मैं इसमें एक कटोरी फेंटी हुई दही ऐड करूँगी। दही को डालते ही एकदम से इसको मिक्स करना स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो दही फट जाएगी। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और फ्लेम बिल्कुल हमें सिम ही रखनी है, बहुत कम गैस पर इसको बनाना है। अब इसको चार से पाँच मिनट के लिए हम सिम गैस पर ही पकाएंगे। इससे पहले हम कुछ मसाले इसमें ऐड कर देते हैं। सबसे पहले आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, ये फ्रेश काली मिर्च का पाउडर है, आधा चम्मच garam masala और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। और अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, ये ध्यान में रखते हुए कि हमने पनीर में भी थोड़ा सा नमक डाला था फ्राई करते हुए। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको चार से पाँच मिनट के लिए हम पकाएंगे बिल्कुल सिम गैस पर। इसमें हल्दी या लाल मिर्च का पाउडर नहीं डलता है क्योंकि white greavy बना रहे हैं हम। अगर आप चाहें तो इसमें काजू का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मैंने Amul की क्रीम डाली है एक चम्मच। आप घर की fresh cream भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसमें एक दो मिनट का बॉईल दिलाएंगे और ये रेडी है। तो आपने देखा कितने कम इंग्रेडिएंट्स से बनके ये तैयार हुई है। आप देख सकते हैं ग्रेवी का टेक्सचर कितना बढ़िया आया है, जबकि मैंने इसमें काजू नहीं ऐड करे हैं। आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू इसकी आ रही है, बहुत टेस्टी बनके तैयार हुई है। और अब लास्ट में इसमें हमने जो फ्राई किए हुए पनीर के पीसेस थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको एक मिनट के लिए पका लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस सब्जी में टमाटर नहीं डलते हैं क्योंकि हमें white greavy बनानी है और इसको बस एक मिनट का बॉईल दिलाएंगे। फ्लेम बिल्कुल कम ही रखनी है पूरी रेसिपी में। और बस ये रेडी है, इसको सर्व कर लेते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए देखते रहिए Aradhika ki cooking चैनल। मेरे चैनल को लाइक कीजिए और ये रेसिपी पसंद आई तो इसको शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी और इजी और टेस्टी रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।